Hello guys, I am Ricky and you are most welcome to our YouTube channel Nirmala nirwan classes. हम लोग केमिस्ट्री देख रहे हैं और इसमें जो टॉपिक था रदरफोर्ड का एटॉमिक मॉडल, जो रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल था या रदरफोर्ड न्यूक्लियर थ्योरी था, रदरफोर्ड का नाभिकीय सिद्धांत, उसको देख चुके थे। आज जो देखना, देखने वाले हैं आज इस पॉइंट में हम लोग rutherfordmodel_ke_dosh, रदरफोर्ड का जो एटॉमिक मॉडल है उसमें क्या-क्या डिफेक्ट है, क्या दोष है या उसमें क्या कमियां रह गई, उसको आज देखने वाले हैं हम लोग। इसमें तीन चार पाँच पॉइंट है जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। रदरफोर्ड साहब ने एटॉमिक मॉडल दिया, ये बहुत ही अच्छी बात है और बहुत ही बेहतरीन एटो-, एटॉमिक मॉडल रहा, ये भी बात सही है। उन्होंने अपने एटॉमिक, एटॉमिक मॉडल का चर्चा जो है सौरमंडल से संबंधित करके बताया, ये सब बातें सही है। लेकिन कुछ कुछ गलतियां हो जाती है, कुछ गलतियां उनके एटॉमिक मॉडल में भी है, उनके परमाणु सिद्धांत में भी कुछ दोष है। आइए उसी को देखते हैं, कुछ डिफेक्ट है। एक तो ऐसा है कि परमाणु अस्थाई, जो, जो रदरफोर्ड का नाभिकीय सिद्धांत है, रदरफोर्ड का जो न्यूक्लियर मॉडल है, उसके अनुसार परमाणु अस्थाई नहीं रह सकता, इस तरह की बातें उठती है। दूसरा बात जो, जो कन्फ्यूजन वाली है कि इलेक्ट्रॉन जो चक्कर लगाते हैं उसके बारे, उसके बारे में ये निश्चित नहीं कहा गया कि वह एक निश्चित कक्षा में चक्कर लगाते हैं या जहां तहां चक्कर लगाते हैं। इस तरह की कुछ कमियां रह गई है, उसको हम लोग देखते हैं। सबसे पहला पॉइंट है रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल के अनुसार सबसे बड़ी खामी यह है कि परमाणु अस्थाई नहीं रह सकता। क्या है? परमाणु अस्थाई नहीं रह सकता क्योंकि इलेक्ट्रॉन ऊर्जा में कमी के कारण नाभिक में गिर जाएगा। ये ऐसा होता है, देखिए रदरफोर्ड, रदरफोर्ड साहब का जो एटॉमिक मॉडल है उसको अगर उसके एटॉमिक मॉडल को देखने के बाद अगर देखिएगा गौर से तो उसमें ये बात समझ में आती है कि परमाणु अस्थाई नहीं रह सकता। उनके सिद्धांतों से यह बात जाहिर होता है कि परमाणु अस्थाई नहीं रह सकता, जबकि परमाणु अस्थाई है। अब परमाणु अस्थाई क्यों नहीं रह सकता, इसका कारण यह है कि उन्होंने कहा कि इलेक्ट्रॉन अपनी एनर्जी से जो है उस न्यूक्लियर के जो, जो नाभिक है उसके चारों ओर चक्कर लगाती है। अगर इलेक्ट्रॉन की एनर्जी खत्म होगी या धीरे धीरे इलेक्ट्रॉन की एनर्जी डाउन करेगी तो इलेक्ट्रॉन का क्या होगा, चक्कर लगाना बंद होगा और धीरे धीरे वो क्या होगा, वह जो एटम का नाभिक है उसमें आके गिर जाएगी। इस तरह की बात 1.8 सेकंड में या कुछ टाइम में वो उसमें गिर जाती है। यह सिद्धांत उसके सिद्धांत के अनुसार चलने के बाद ये डिस-, ये डिसीजन आता है, लेकिन क्या ऐसा हकीकत में है? इलेक्ट्रॉन नाभिक में गिरती है? नहीं, परमाणु अस्थायी है नहीं। इस तरह की बातें जो है वह चूंकि उसमें कुछ दोष है, कुछ थ्योरी में कुछ गलती है, इसलिए वह चीज़ें जो है इस तरह से आके ये होती है। तो रदरफोर्ड मॉडल का जो सबसे बड़ी खामी यह है कि परमाणु अस्थायी नहीं रह सकता, है ना। क्या उसके, उसके मॉडल के अनुसार यह बात, यह तथ्य निकल कर आती है, है ना, यह निष्कर्ष निकलता है कि परमाणु अस्थायी नहीं रह सकता, जबकि परमाणु अस्थायी है। इस बात को समझिए पहले। रदरफोर्ड मॉडल के अनुसार परमाणु अस्थायी नहीं रह सकता, लेकिन परमाणु अस्थायी है। तो एक डिफेक्ट तो यहाँ पर एक गलती तो आ गई। अब अस्थायी क्यों है ये देखिएगा, क्योंकि रदरफोर्ड मॉडल के अनुसार परमाणु अस्थायी नहीं रह सकता क्योंकि इलेक्ट्रॉन ऊर्जा में कमी के कारण नाभिक में गिर जाएगा। इलेक्ट्रॉन जो है, है ना, इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाती है और इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा में धीरे धीरे कमी आएगी तो वह क्या होगा, कमी होते होते वो क्या करेगी, उस नाभिक में जाके गिर जाएगी। यह इस तरह की, और गिरेगी तो क्या होगा, जो आपका परमाणु है वह अस्थायी, वह जो है अस्थायी नहीं रह जाएगा। इस तरह का निष्कर्ष उनके थ्योरी से निकलता है, लेकिन है इसका उल्टा, है ना। जबकि परमाणु क्या होते हैं, हम लोग जानते हैं कि परमाणु अस्थायी है, परमाणु अस्थायी है, जबकि यहाँ निकल रहा है परमाणु अस्थायी नहीं रह सकता। तो इस तरह का जो आप तथ्य निकलता है, ये जो है इसके मॉडल का डिफेक्ट है। और ऐसा कहा जाता है कि जैसे मान लीजिए हम आपके कमर में एक रस्सी बांध दें और रस्सी बांध करके आपको जो है इधर से भी एनर्जी लगाएं और आप भी एनर्जी लगा के घूमते रहिए, घूमते रहे, घूमते जाएं, घूमते जाएं। कुछ समय में क्या होगी, आपकी एनर्जी डाउन करेगी, धीरे धीरे आपकी एनर्जी डाउन करेगी और मेरी एनर्जी बरकरार रहेगी, तो क्या होगा, आपका जब डाउन एनर्जी एनर्जी जब डाउन करेगा धीरे धीरे आप क्या होइएगा, नाभिक के करीब आइएगा और नाभिक में गिर जाइएगा। इस तरह की बात जो है न्यूक्लियर से संबंध, जो इलेक्ट्रॉन के संबंध में होती है कि इलेक्ट्रॉन का एनर्जी जब डाउन करेगा वह धीरे धीरे चक्कर करते करते क्या हो जाएगा, उसी नाभिक में आके गिर जाएगा और परमाणु क्या हो जाएगा, परमाणु आपका अस्थायी नहीं रह सकता। यह बात जो है उसके सिद्धांत से निकल कर आती। एक गलती तो ये हो गया। दूसरा है रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल यह नहीं स्पष्ट करता है कि नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन निश्चित कक्षा में चक्कर लगाते हैं या यत्र तत्र। यत्र तत्र एक संस्कृत वर्ड है जिसका अर्थ होता है जहां तहां। तो अब रदरफोर्ड परमाणु मॉडल का यह, रदरफोर्ड की जो परमाणु मॉडल है वह यह नहीं स्पष्ट करता है कि नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन निश्चित कक्षा में चक्कर लगाते हैं या जहां तहां लगाते हैं। रदरफोर्ड ने यह बात कही कि नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता है, लेकिन इलेक्ट्रॉन निश्चित कक्षा में चक्कर लगाता है या जहां मन तहां लगाता है। अब मान लीजिए अगर यह एक आपका इस तरह सा एक एटम है और इसके अंदर इसके अंदर जो है एक छोटा सा नाभिक है, है ना, इसमें इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहा है, तो इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहा है तो यह निश्चित कक्षा में लगा रहा है कि जहां मन तहां लगा रहा है। इस चीज का जो है आप समझ सकते हैं, इस चीज को जो है रदरफोर्ड के मॉडल में क्लियर नहीं किया गया कि वह निश्चित कक्षा में चक्कर लगाएगा या जहां मन तहां चक्कर लगाएगा। ये बात कही गई कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाए, ये एकदम सही बात है और ये उनका कहना एकदम हंड्रेड परसेंट सही है और ये अच्छा बात भी है। उन्होंने जो आप कह सकते हैं थॉमसन मॉडल के बाद जो ये बात कही बहुत ही सही बात कही और अच्छी बात थी, लेकिन इलेक्ट्रॉन के बारे में क्लियर नहीं किया गया कि वह निश्चित कक्षा में घूमेगा, चक्कर लगाएगा या फिर जहां मन तहां चक्कर लगाएगा। तो ये भी इसका एक बड़ा दोष था, जो कि ये बात कहनी चाहिए कि इलेक्ट्रॉन निश्चित कक्षा में चक्कर लगाएगा या फिर जहां मन तहां चक्कर लगाएगा। इलेक्ट्रॉन के बारे में सिर्फ इतना कहा गया कि वह नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाती है। तो रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल यह नहीं स्पष्ट करता है कि नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन निश्चित कक्षा में चक्कर लगाते हैं या यत्र तत्र लगाते हैं, यह भी डिफेक्ट हो गया। तीसरा है तत्व के परमाणु से प्राप्त वर्णपट जो एटॉमिक स्पेक्ट्रा है में स्पष्ट रेखाएं प्राप्त होती है। क्या होती है? स्पष्ट रेखाएं प्राप्त होती है, जो इस बात की पुष्टि करती है कि परमाणु से उत्सर्जित होने वाले विकिरण असतत होते हैं। क्या करती है? परमाणु से उत्सर्जित होने वाले विकिरण असतत होती है। यहां पर देखिए, ये जो चार नंबर का पॉइंट है, थोड़ा सा इसको अगर हम सिर्फ जुबान से बोलें, मुजुबानी बोलने से ये बात समझ में नहीं आएगी, ये थोड़ा प्रैक्टिकल चीज़ है। जब ये चूंकि प्रयोग की बातें हैं, जब आप अलेवंथ में इसका बृहत आप इस चीज़ को पढ़ते हैं तो वहाँ पर जो है जब आपका इसका एक्सपेरिमेंट दिखाया, रदरफोर्ड एक्सपेरिमेंट बताया जाएगा, वहाँ पर ये बातें अच्छी से क्लियर हो जाएगी। लेकिन फिर भी आप समझने का प्रयास कीजिएगा। तत्व के परमाणु से प्राप्त वर्णपट, ये जो वर्णपट या जो आप एटॉमिक स्पेक्ट्रा है, यह उसके प्रयोग का हिस्सा है ना। तत्व के परमाणु से प्राप्त जो वर्णपट स्पेक्ट्रा में है, इसमें स्पष्ट रेखाएं प्राप्त होती है। क्या होती है? स्पष्ट रेखाएं प्राप्त होती है, जबकि ये स्पष्ट रेखाएं प्राप्त नहीं होनी चाहिए। रदरफोर्ड के थ्योरी के अनुसार ये स्पष्ट रेखाएं प्राप्त नहीं होनी चाहिए, जबकि उस प्रयोग में क्या प्राप्त हो रहा है, वहां पर जो है परमाणु से प्राप्त वर्णपट जो है, है ना, या एटॉमिक स्पेक्ट्रा जो है, वह स्पष्ट रेखा प्राप्त होती है, जो इस बात की पुष्टि करती है, वह स्पष्ट रेखा इस बात की पुष्टि करती है कि परमाणु से उत्सर्जित होने वाले जो विकिरण है वह असतत है। मतलब उससे यह स्पष्ट रेखा, अगर रेखाएं स्पष्ट होगी तो उससे उत्सर्जित होने वाली विकिरण क्या होगी? असतत होगी, है ना, उत्सर्जित होने वाली विकिरण असतत होगी। देखिए यहां पर हम एक बार लिख देते हैं आपको, रेखाएं अगर स्पष्ट, इसी पेन से लिखते हैं, है ना, अगर रेखाएं स्पष्ट होगी, है ना, रेखाएं स्पष्ट होगी तो उत्सर्जित होने वाला विकिरण क्या होगा? असतत। उत्सर्जित विकिरण, है ना, उत्सर्जित विकिरण क्या होगी? असतत होती है, असतत। ये याद रखिए, अगर रेखाएं स्पष्ट होगी तो विकिरण जो है, रेखाओं से उत्सर्जित होने वाले विकिरण जो हैं वो क्या होंगे? असतत प्राप्त होंगे, असतत प्राप्त होंगे, और यह जो है प्राप्त भी हो रहा है। लेकिन है ना, तत्व के परमाणु से प्राप्त वर्णपट में स्पष्ट रेखाएं प्राप्त होती है, जो इस बात की पुष्टि करती है कि परमाणु से उत्सर्जित होने वाले विकिरण असतत होते हैं। अब अगर रेखाएं स्पष्ट प्राप्त होगी तो उत्सर्जित विकिरण क्या होगी? असतत होगी। और अगर रेखाएं स्पष्ट प्राप्त नहीं होगी तो उत्सर्जित होने वाली विकिरण असतत नहीं होगी। अभी इसको देखेंगे अच्छे से। रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल के आधार पर परमाणु वर्णपट की स्पष्ट रेखाओं के निर्माण की व्याख्या करना संभव नहीं है, और यही जो स्पष्ट रेखा प्राप्त होती है इसकी व्याख्या रदरफोर्ड साहब की थ्योरी से करना मुश्किल है। मतलब कि अगर यहां पर स्पष्ट रेखाएं प्राप्त नहीं होती तो फिर उसकी कुछ व्याख्या हो सकती थी, लेकिन यह जो प्रयोग किया गया उसमें परमाणु से प्राप्त वर्णपट में जो स्पष्ट रेखाएं प्राप्त होती है, जो इस बात की पुष्टि करती है कि परमाणु से उत्सर्जित होने वाले विकिरण असतत होते हैं, परमाणु से उत्सर्जित होने वाले विकिरण असतत होती है, रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल के आधार पर परमाणु वर्णपट की अस्पष्ट रेखाओं के निर्माण की व्याख्या करना संभव नहीं है। अब उस, उससे जो अस्पष्ट रेखाओं का निर्माण हो गया, यह रदरफोर्ड के सिद्धांत के द्वारा इसकी व्याख्या करना पॉसिबल नहीं हुई। अब ये जो चार नंबर और पांच नंबर पॉइंट है, इसको जस्ट हम अभी अभी और अच्छे से, अभी कुछ नहीं हुआ, इसके नीचे हम और बेहतरीन ढंग से देखेंगे, क्योंकि हम प्रयास करते हैं कि आपको इसका जो दोष है वह अच्छी प्रकार से समझ में आ जाए। रदरफोर्ड ने बताया कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। अगर ऐसा होता तो इससे परमाणु के अस्थायित्व को नहीं समझा जा सकता, क्योंकि यदि इलेक्ट्रॉन वृत्तीय कक्षा में चक्कर लगा रहा है तो विद्युत चुंबक के सिद्धांत के आधार पर इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हुए ऊर्जा का उत्सर्जन करेगा, है ना, ऊर्जा का उत्सर्जन, इलेक्ट्रॉन घूमने के दौरान ऊर्जा का उत्सर्जन करेगा और अंततः इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा खत्म हो जाएगी, जिससे इलेक्ट्रॉन नाभिक में गिर जाएगा। लेकिन ऐसा संभव नहीं है। इस बात का रदरफोर्ड परमाणु सिद्धांत नहीं समझा सकता। इस बात को रदरफोर्ड का परमाणु सिद्धांत जो है, परमाणु मॉडल जो है, नहीं समझाया जा सकता। इस बात को रदरफोर्ड के परमाणु सिद्धांत ने नहीं समझा सका। यहाँ मेन पॉइंट यही है, लेकिन यहाँ पर जो उसी को हमने व्याख्या करके बताने का प्रयास किया है कि रदरफोर्ड ने बताया कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, ये बात सही है। अगर ऐसा होता, अगर इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, ऐसा होता तो इसमें परमाणु के अस्थायित्व को नहीं समझाया जा सकता। इसमें क्या होगा, परमाणु के अस्थायित्व को नहीं समझाया जा सकता। अब क्यों नहीं समझाया जा सकता? क्योंकि इलेक्ट्रॉन वृत्तीय कक्षा में चक्कर लगा रहा है तो विद्युत चुंबक के चुंबकत्व के सिद्धांत के आधार पर इलेक्ट्रॉन कक्षा में चक्कर लगा रहा है तो विद्युत चुंबकीय सिद्धांत के आधार पर इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हुए ऊर्जा का उत्सर्जन करेगा। इलेक्ट्रॉन जो चक्कर लगाएगा क्या करेगा, ऊर्जा का उत्सर्जन, ऊर्जा का इमिशन होगा, ऊर्जा का उत्सर्जन करेगा और अंततः अर्थात लास्ट में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा खत्म हो जाएगी। वह घूमते घूमते क्या होगा, इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन, इलेक्ट्रॉन एनर्जी का उत्सर्जन कर रहा है, कर रहा है, चक्कर मार रहा है, लेकिन एक समय ऐसा होगा जब उसकी एनर्जी खत्म हो जाएगी और वह क्या होगा, चक्कर मारने में कैपेबल नहीं होगा और वह घूम फिर के क्या होगा, जाके नाभिक में गिर जाएगा। और नाभिक में गिर जाएगा तो परमाणु क्या हो गया आपका, और अस्थाई। लेकिन हकीकत में परमाणु क्या होते हैं, अस्थाई। तो यहां पर यह फॉल्ट आप एक नंबर में जो पढ़ा था उसी चीज की व्याख्या यहां पर है। लगाते हुए ऊर्जा का उत्सर्जन करेगा और अंततः इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा खत्म हो जाएगी, जिससे इलेक्ट्रॉन नाभिक में गिर जाएगा। लेकिन ऐसा संभव नहीं है। ऐसा होता है क्या, इलेक्ट्रॉन नाभिक में गिरता है क्या? नहीं गिरता है, ऐसा संभव नहीं है। यहीं पर रदरफोर्ड की थ्योरी जो है गलत हो जाती है, है ना। तो लेकिन, लेकिन ऐसा संभव नहीं है। इस बात का रदरफोर्ड का परमाणु सिद्धांत जो है नहीं समझाया जा सकता, नहीं समझा पाता है। रदरफोर्ड का परमाणु सिद्धांत जो है इसकी व्याख्या नहीं कर पाती है, क्योंकि अगर इस व्याख्या के अनुसार परमाणु अस्थायी हो रहा है, लेकिन हकीकत में परमाणु अस्थायी होता है। नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन का वितरण किस प्रकार से होता है यह भी इसमें नहीं समझाया गया। ये तो हमने वो उसी पॉइंट का व्याख्या है कि नाभिक के चारों ओर जो इलेक्ट्रॉन का वितरण है वह निश्चित कक्षा में होगा या परमाणु के अंदर जहां मन तहां विचरण करेगा, इस बात का कंफर्मेशन नहीं है रदरफोर्ड के थ्योरी में, और यह इसका दोष है।
रदरफोर्ड के इस परमाणु मॉडल के आधार पर परमाणु का स्पेक्ट्रम सतत होना चाहिए। देखिए यही बात तो है, यह जो चार नंबर और पांच नंबर को हमने रखा था समझने के लिए, यही बात है कि रदरफोर्ड के इस परमाणु मॉडल के आधार पर परमाणु का जो स्पेक्ट्रम है वह सतत होना चाहिए था। परमाणु का स्पेक्ट्रम प्रयोग में सतत होना चाहिए था, लेकिन वहां पर वह असतत आ रहा है। आपने ये देखा था ना यहाँ पर चार नंबर में, तत्व के परमाणु से प्राप्त वर्णपट में स्पष्ट रेखाएं प्राप्त होती है, इस बात की पुष्टि करती है कि परमाणु से उत्सर्जित होने वाले विकिरण असतत होते हैं। असतत हो रहा है लेकिन वो असतत होना नहीं चाहिए था, वो क्या होना चाहिए था? देखिए रदरफोर्ड के इस परमाणु मॉडल के आधार पर परमाणु का स्पेक्ट्रम सतत होना चाहिए था, लेकिन व्यवहारिक रूप से परमाणु का स्पेक्ट्रम रेखीय होता है। अब परमाणु का स्पेक्ट्रम क्या हो रहा है? रेखीय हो रहा है। तो ये चीजें जो है वो मैच नहीं कर रही है, उनका थ्योरी का ये खामियां हो गया। तो ये तीन खामियां याद रखिएगा। एक तो पहला परमाणु के अस्थायित्व से संबंधित है कि इलेक्ट्रॉन अगर चारों ओर चक्कर लगाएगा विद्युत चुंबकत्व के कारण क्या होगा, उसकी एनर्जी खत्म होगी, इलेक्ट्रॉन का मतलब उत्सर्जित करते करते उसकी एनर्जी खत्म हो जाएगी। और वह अगर यदि परमाणु अगर यदि रदरफोर्ड का परमाणु सिद्धांत सही है तो उसके अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए, इलेक्ट्रॉन का चक्कर लगाते लगाते उसका एनर्जी डिस्ट्रॉय होने के बाद उसको नाभिक में गिर जाना चाहिए और परमाणु को अस्थायी होना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं है, परमाणु अस्थायी है और इलेक्ट्रॉन उसके नाभिक में नहीं गिरता है। इसका मतलब ये क्या है, थ्योरी कहीं ना कहीं गलत है रदरफोर्ड साहब की। एक बात ये हो गई। दूसरी बात क्या है कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर निश्चित कक्षा में चक्कर लगाएगा या जहां मन तहां चक्कर लगाएगा परमाणु के अंदर, है ना, परमाणु के अंदर नाभिक के बगल में, है ना, परमाणु के अंदर और नाभिक के बाहर इलेक्ट्रॉन जो चक्कर लगाएगा वह एक निश्चित कक्षा में लगाएगा या जहां मन तहां लगाएगा, इस बात को उन्होंने कंफर्म नहीं बताया। और तीसरा तीसरा कंडीशन क्या था कि परमाणु रदरफोर्ड का जो परमाणु मॉडल के आधार पर परमाणु का जो स्पेक्ट्रम है वह सतत होना चाहिए था, है ना, सतत होने चाहिए। रदरफोर्ड के इस परमाणु मॉडल के आधार पर परमाणु का स्पेक्ट्रम सतत होना चाहिए, लेकिन व्यवहारिक रूप से परमाणु का स्पेक्ट्रम रेखीय होता है। वह होना चाहिए सतत, लेकिन व्यवहारिक रूप से उसका कैसा हो रहा है, रेखीय हो रहा है। देखिए ये जो लास्ट वाला पॉइंट है, तीसरा पॉइंट जो है रदरफोर्ड के दोष में, यह चूंकि प्रयोग पर आधारित है, प्रायोगिक है, है ना, इसको करके देखा जा सकता है या वहां पर समझा सकता है, या जब आप इसका प्रयोग पढ़िएगा तो वहां पर आपको ये बातें क्लियर होगी। लेकिन हाँ, इतना तो हम समझ सकते हैं थ्योरी के रूप में कि रदरफोर्ड के इस परमाणु मॉडल के आधार पर परमाणु का स्पेक्ट्रम सतत होना चाहिए, लेकिन व्यवहारिक रूप से परमाणु का स्पेक्ट्रम रेखीय होता है, और यह क्या है, रदरफोर्ड का दोष है। तो ठीक है मित्र, आज यही वीडियो को एंड करते हैं। हमने देखा रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल का दोष क्या क्या है, तीनों ही दोष को हमने देखा। आज यही वीडियो को एंड करते हैं। स्वस्थ अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।